हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल math manch पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे इस तरह का क्वेश्चन किस तरह सॉल्व किया जाता है। देखिए इससे पहले पहले इससे पहले वाले वीडियो मैंने आपको बताया था कि अंडर रूट का जोड़ घटाना गुणा भाग कैसे किया जाता है। मैंने आपको काफ़ी डिटेल में बताया था। यदि आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ आप उस वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद आप इस वीडियो को देखिए तो आपको काफ़ी अच्छे समझ में आएगा, ठीक है ना। तो इसमें हम देखेंगे, देखिए अंडर रूट के अंदर तीन है तो क्या ये एक तरह का आपका भिन्न का जोड़ है, ओके। और इसके अंदर क्या संख्या कैसी है, अंडर रूट के अंदर दी हुई है। अंडर रूट के अंदर जो संख्या दी है उसका एलसीएम लेंगे और उसको हम सॉल्व करेंगे, ठीक। तो काफ़ी सिंपल सवाल है, आपको परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है, बहुत ही सिंपल तरीके से लगेगा क्वेश्चन, ठीक है ना। तो इसको सॉल्व करते हैं, देख लीजिए इसका हल क्या हुआ। देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर क्या तीन है, यहाँ के इसके नीचे हम वन मान लेंगे अपने मन से, ओके। और इसमें इस पूरे में हम अंडर रूट तीन कॉमन कर लेंगे, सॉरी एलसीएम ले लेंगे, ठीक। तो अंडर रूट तीन एलसीएम ले लेंगे तो देखिए यहाँ पर ऊपर हो जाएगा थ्री रूट थ्री, इतना तो आपको आना चाहिए। देखिए इसका हमने एलसीएम लिया रूट थ्री, तो एक का भाग देंगे हम रूट थ्री में, रूट थ्री मिलेगा, रूट थ्री का गुणा करेंगे हम थ्री में तो थ्री रूट थ्री हो जाएगा, ठीक हो गया। प्लस का चिन्ह दिया, प्लस का चिन्ह लगाएंगे और प्लस का वन आ जाएगा, क्योंकि इसका भाग इसमें देंगे तो वन मिलेगा और वन का मल्टीप्लाई वन में करेंगे तो वन ही मिलेगा, ठीक है ना। अब देखिए थोड़ा सा यहाँ पर आप दिमाग लगाइएगा, देखिए जे one upon three plus root three है और जे one upon root three minus three है, इनमें एक चीज़ कॉमन है। देखिए यहाँ पर आप समझने की कोशिश कीजिए, यदि आप एक मिनट के लिए अंडर रूट थ्री को अंडर रूट थ्री को ए मान लो और इसको बी मान लो, तो जी आपका फॉर्मूला है, देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी, फॉर्मूला है कि नहीं है, है ना। तो इसको देखिए हम इस प्रकार लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे, इसका हम एलसीएम ले लेते हैं। चलिए इसका हम एलसीएम लेंगे तो देखिए रूट थ्री प्लस थ्री, इसको हम इस प्रकार लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं। देखिए दोनों प्लस में था, इसको हमने इस प्रकार लिख लिया और यहाँ पर हमारा एलसीएम कितना हो जाएगा, रूट थ्री माइनस थ्री, दोनों संख्या अलग अलग थी तो एलसीएम हमारा इतना ही आएगा, ठीक है ना। जैसे कि हम एलसीएम लेते हैं दो और पाँच का कितना आता है, पाँच दूनी दस, यानी कि दो और पाँच का लेते हैं तो दो और पाँच एलसीएम होता है हमारा, यानी कि दस एलसीएम होता है। इसी प्रकार जब दोनों संख्या समान अलग अलग होती है तो उसका एलसीएम भी अलग अलग होता है, ठीक है ना। तो इसका हमने एलसीएम ले लिया। अब इसका मल्टीप्लाई करेंगे हम, इसका हम डिवाइड करते हैं, इसका हम डिवाइड करेंगे तो जे कट जाएगा, जे बचेगा, इसका ऊपर हम गुणा करेंगे तो देखिए गुणा करेंगे रूट थ्री माइनस का इतना आ जाएगा, ठीक है ना। अब प्लस का चिन्ह दिया यहाँ पर, प्लस का चिन्ह लगाएंगे, जे वाला यहाँ पर आ जाएगा तो रूट थ्री और प्लस थ्री और ब्रैकेट लगा देंगे। अब देखिए जो कट रहा होगा उसको हम काट देंगे, जो नहीं कट रहा होगा उसको नहीं काटेंगे। तो यहाँ पर माइनस का तीन है, जे प्लस का तीन है, जे आपस आपस में कट जाएगा, ठीक है।
Three root three plus one upon root three plus इसको हम आपस में जोड़ लेंगे तो two root three, two root three. और दोस्तों यहाँ पर जो आपका फॉर्मूला बन रहा है, देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी, फॉर्मूला होता है हमारे पास ए प्लस बी और ए माइनस बी बराबर होता है A square minus B square के, होता है कि नहीं होता है। तो यहाँ पर ए प्लस ए का स्क्वायर करेंगे तो तीन और माइनस बी का स्क्वायर नौ, ठीक है ना। अब इसको भी हम सॉल्व कर लेंगे तो देखिए कितना हो जाता है, three root three plus one upon root three plus two root three, और इसको हम इसमें घटा लेंगे तो माइनस का छः आएगा, तो माइनस का यहाँ पर हम माइनस का चिन्ह लगा देंगे, ठीक। इसको घटाएंगे तो माइनस का छः आएगा नीचे, तो हमने यहाँ पर माइनस लगा दिया, ठीक है ना। अब देखिए इसका हम एलसीएम ले लेंगे, इसका हम एलसीएम ले लेंगे, या चाहिए आप इसको और सॉल्व कर लीजिए। देखिए इसको हम सॉल्व करेंगे, इसको हम काटेंगे दो एकम दो और द्वितीय छः, ठीक है ना। और हम तीन से इस तीन को भी काट सकते हैं, तो इसको काटेंगे इस तीन से तो यहाँ पर रूट थ्री आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। देखिए मैं आपको बताता हूँ अभी, पहले इसको लिख लेंगे हम three root three plus one upon root three minus one upon root three. देखिए यदि कोई संख्या ऐसी लिखी हो रूट थ्री और नीचे तीन लिखा हो तो उसको हम लिख सकते हैं, देखिए इस रूट थ्री को तो हम ऐसे ही रखेंगे और इस तीन को लिख सकते हैं हम root three into root three लिख सकते हैं। इतना आप अपने दिमाग में बैठा लीजिएगा, क्योंकि इसका मतलब क्या होता है, इसकी पावर एक बटे दो और इसकी भी पावर एक बटे दो, जब पावर जोड़ेंगे तो वो तीन ही दे देता है, ठीक है ना। इसी प्रकार हमने इसको काट दिया, दो से काटा तीन को तो छः को काटा तीन कटा था, तीन से हमने इसको काट दिया, रूट थ्री से यहाँ पर रूट थ्री बच गया था। अब देखिए यहाँ पर हम रूट थ्री, यहाँ से हम रूट थ्री एलसीएम ले लेंगे, तो रूट थ्री एलसीएम ले लेंगे तो ऊपर बचेगा three root three plus one और माइनस वन। अब देखिए जो प्लस का वन है, जो माइनस का वन है, ये आपस में कट जाएगा, ठीक है ना। देखिए हमारे पास क्या बचता है, ऊपर बचा है थ्री रूट थ्री और नीचे बचा है रूट थ्री, तो रूट थ्री से हम रूट थ्री को काट देंगे, आपका तीन आंसर हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि मैंने आपको जो क्वेश्चन बताया अच्छे समझ में आ चुका होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thanks for watching.